वेल्गम पैक टो माई चैनल मैं हूँ आपकी वर्षा फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमर्स के बहुत इंपोर्टेंट कोशन्स की आज की कॉशन्स थोड़े अंडेस्टेंडिंग लेवल के यानि कि आज का कॉशन्स कुछ इस तरह खें जिसमें आपक और बैल आइकन पे क्लिक भी जरूर केज़ेगा जैसे की फ्यूचर का नोटिफिकेशन आपको मेल जाए तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसमें कि एक कंज्यूमर है जिसका 89 रूपीज लैक का एक कंपेंसेशन है जिसको उसे एक केस की रूप में फ द्रियुमर प्रेशन एक्ट के अंदर यहां पर यहां पर बताए गए और मैंसे किस लेवल में अप्लाइ करेगा ओप्शन्स हैं डिस्टिक इस्टिक इस फॉरूरम सेखिंड इस्ट कंज्यूमर डिस्प्यूट रट्रेशल को कमिशन थर्ड है नेशनल कंज्यूमर तो डिस्टिक की बात करें तो डिस्टिक लेवल पर जो अमॉंट फिक्स किया गया है वो है वन करूर तो इट मीज यहां पर 89 लैक का जो भी केस है वो डिस्टिक कोट में जाएगा तो यहां पर ऑप्शन वन हमारा करेक्ट है नेक्स्ट है विच आप दी फॉलाइंग डाज नॉट फॉल विदिन जुरुडिकेशन ओफ एमार्टीप एक्ट यानि की फ्रेंड्स एमार्टीप कमीशन की जुरुडिकेशन के अक्वाडिंग यहां पर कौन सी चीज है जो फॉल नहीं करती है लाई नहीं करती है अप्शन है हमारे प्रेवेंशन ओफ मोनोपॉलिस्टिक ट्रेट प्राक्टिसेज सेकेंड है प्रेवेंशन ओफ रिस्टिक्टिव ट्रेट प्राक्टिसेज थर्ड है प्रोविजन ओफ अन्फियर ट्रेट प्राक्टिसेज और फॉर्थ है हमारी रेगलेशन ओफ कॉमिने तो फ्रेंड्स MRTP की full form सी अगर हमें पता हो तो उससे हम यह options अपने easily opt कर सकते हैं MRTP की full form है monopolistic restrictive date practices यानि की friends यहाँ पर monopolistic की बात की गई है तो हमारा options जो है यह नहीं आएगा अगर हम यहाँ पर restrictive date practices की बात करें तो हमारा option second भी नहीं आएगा और यहाँ पर अगर हम unfair trade practices की बात करें तो यह भी हम यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि यह तीनों चीज़ें तो इसके अंदर apply की गई है यहाँ पर यह पूछाए कि कौन सी चीज़ यहाँ पर line नहीं होगी तो यहाँ पर option 4 जो हमारा regulation of combinations वो हमारा यहाँ पर सही होगा क्योंकि regulation of combination के ऊपर यहाँ पर MRTP Commission के अंदर कुछ भी चीज़ नहीं बताए गई है next है which of the following is not a part of the economic environment of a business यानि की जो economic environment है किसी भी business का उसमें से यहाँ पर कौन सी चीज़े जो उसका part नहीं है first competitive environment second economic system third changes in patent laws and fourth and none of the above friends अगर हम किसी भी business के economic environment की बात करें तो वहाँ पर competitive environment भी बात की जाती है तो यह option कलथ हो जाता है और अगर हम economic system की बात करें तो economic environment की अगर हम बात करें तो economic system आएगा ही तो यह भी हमारा या पर हम बिजनेस की बात कर रहे हैं तो पेटेंट लोज में जो भी चेंज आ रहे हैं वो भी सके अंदर आएंगे तो यह लब गलत है तो इसका जो करेक्ट की बात करें तो यहां पर फोर्थ आप्शन, जो होगा वह मारा करेक्ट आंसर होगा हiyim लेक्स कॉस्चन पर आते हैं लशस्पार पॉलिसी इस लड़ लाड़िस इस पर फिए पॉलिसी क्या होती है जिसके अंदर जवर्श कंप्वेरी स्क्रेइव फ्री होते हैं उसी तरह का गुवर्मेंट यह नहीं होता किसी भी तरह की कस्टम डूटी को लेके सप्राइब लेकैं तो यहां पर वो फ्री होते हैं आप शेवर करते हैं शोज्रीस्ट फ्री क्वार्मिक सिस्टम Capitalist Economic System, Mixed Economic System या Communist Economic System तो Friends, अगर हम Socialist की बात करें तो यहाँ पर Government की बात की जा रहे हैं तो यह Option गलत है Mixed की बात करें तो भी Government आएगा यह भी गलत है और Communist की बात करें तो यहाँ पर Government के Rules चलते हैं तो यह भी Option गलत हो जाते हैं हमारज right answer होगा वह होगा capitalist economy इसके अंदर private sector की बात की जाते हैं यहां पर government intervention नहीं होता है next है relaxing the restrictions and controls imposed on business and industry means यानि कि किसी भी business and industry पे अगर किसी भी तरह के restrictions या controls imposed किये गए हैं और उसको relax किया गया यानि कि उनको हटाये गया है तो वो क्या है इसका मतलब liberalization से मतलब है प्राइटाइजेशन से मतलब है globalization से मतलब है या none of these से मतलब है तो friends अगर किसी भी company या फिर किसी भी business या industry के उपर किसी भी तरह के restrictions है इसको रिलेक्स किया जाता है यानि कि control तो है लेकिन इतना control नहीं है कि वह अपनी किसी भी तरह की dealing ना कर पाएं किसी भी तरह के इसके रिखन करेक्ट आएं कि नेक्स्क्त कोशन है अब वेरीवल सच आसे अक्टिविटी डैट कॉज इस को सटेश अब ए गिविं टाइम से एक जैसे कि कोई एक्टिवीटी जो कि किसी कोड्च उसकी जो कॉस्ट आ रहे है गिविं टाइम के ऊपर उसका था रहन तह क्या है cost driver cost behavior cost center none of the above तो friends यह होता है cost driver के कारण जिसको हम cost driver बोलते हैं नेक्स्ट है the concept of budget that requires all levels to work from scratch is यानि कि friends concept budget का वो concept जिसके अंदर scratch से शुरू किया जाता है सारा काम यानि कि अगर कोई भी budget प्रिपेर करना है किसी भी लेवल पर तो वहां पर scratch यानि कि starting से किया जाता है तो budget कौन सा budget होता है flexible budget total budget master budget या zero based budget friends flexible budget की बात करें तो यहां पर budget की बात की जा यहां पर हम बनाएंगे किसी और budget की help सी यानि कि हमारे पास डिफ्रेंट डिपार्टमेंट की बजट है उन सब की help से हमने एक total budget बजट बना लिया तो यह option भी मारा गलत है master budget बजट अगेन हमारा बात की जाती है है यह starting से prepare किया चाता है इसलिए इसका option for correct है कि next time accounting standard on the effect of changes in foreign exchange rate is यानि कि friends वो accounting standard जिसके अंदर the effect of changes in foreign exchange rate आता है वो कौन सा accounting standard है तो friends वो accounting standard है हमारा 11 friends अगर आप अपने mcom entrance exam के त्यारी कर रहे हैं तो वहाँ पर अपने यह जो counting standard है इनको भी आप अच्छे से revision कर लेजे क्योंकि यह भी important होते हैं exam के point of view से next है land is not depreciable asset because यानि कि friends land depreciable asset नहीं है क्योंकि its value always increases इसकी value always increase होती रहती है there is no maintenance required इसक लिए किसी वी तरह की maintenance की जरूत नहीं है life of land is unlimited जो land की जो life है वो unlimited है या फिर none of the above यानि की कोई नहीं तो friends अगर हम land की depreciable ना होने का कारण जाने तो इसमें यह बोला गया है first option की its value increase होती रहती है ऐसा तो बिल्कुल नहीं है जो कि हमने अपने घर में भी सुना होगा कि उस building के या उस land के price down हो गया है वहां की land जो है अब उनके rate जो है वो कम हो गया तो ऐसा नहीं है कि always increase होती है तो options हमारा गलत हो गया next there is no maintenance required यह भी जरूरी नहीं है कि किसी भी लेंड में किसी तरह की maintenance की जरूरत ना हो तो यह options भी गलत है हमेशा हमेरे लिए maintenance की जुड़त होती है हम उस पर कुछ ना कुछ infrastructure डवलप करेंगे कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे जिससे कि हमारा वहां पर as a repair या फिर as a expense कुछ खर्च होगा options third है हमारा life of land is unlimited friends life of land is unlimited यह बिल्कुल correct है तो हम options अपना third सही नहीं बता सकते हैं कि हमारा option third सही है क्योंकि कोई भी land कभी भी खतम नहीं होते हैं ऐसा नहीं है कि उस land की जो life है वो खतम हो गया हमेशा वो चलती रहती है चाहें कितने ही generations निकल चाहें लेकिन वो land वह कि वहीं ही रहेगी तो unlimited life होती है इसलिए यहां पर हम यह बोलेंगे कि land की जो depreciable assets है वो कभी नहीं calculate की जाते हैं या फिर land की depreciation कभी calculate नहीं की जाते हैं नेक्स्ट है the elasticity of demand for luxury goods यानि की जो luxury goods की जो demand है वो किस तरह की होती है infinite more than one less than one या फिर equal to one तो friends अगर हम luxury goods की बात करें तो उसकी जो value होती है infinite विलकुल नहीं होगी क्योंकि कोई भी ऐसा person नहीं है कि price increase हो रहे है उसके फिर भी उसको हम purchase करते चले जाए less than one वी नहीं होगी equal to one वी नहीं होगी तो यहां पर होती है more than one नेक्स्ट है profits are maximized at a point where यानि कि ऐसे कौन सा point situation है जहांबर हमारा profit maximize होता है जहां हमारे MR equal to MC होगी यानि कि marginal revenue equal to marginal cost या फिर marginal revenue less than marginal cost marginal revenue greater than marginal cost या फिर यहां पर average cost greater than marginal cost तो friends अगर हम profit maximize की बात करते हैं तो यह तब ही होगा जह हमारी marginal cost और marginal revenue दोनों equal होगी तो यहां पर option one हमारा right answer है हमेशा याद रखना कि marginal revenue और marginal cost अगर equal हैं तो वहां वह point हमारा सबसे ज़्यादा profit का होगा वहां पर हमारा profit maximize होगा तो यह situation हमेशा हमारी profit को maximize करती है next है the concept of consumer surplus was introduced and developed by यानि कि कोई भी consumer surplus का concept है वो किसने introduced किया था या developed किया था E.A.G. Robinson है J.M. Keynes ने L. Robinson ने या फिर Alfred Marshall ने तो friends consumer surplus का concept था वो दिया था Alfred Marshall ने next question है in law of variable proportional initially when MP rises यानि की MP का मतला होता है यहां पर marginal product यानि की marginal productivity तो friends अगर हम law of variable proportion की बात करें तो अगर हमारा marginal productivity rise होती है तो यहां पर हमारी TP की situation क्या होगी यानि total productivity की situation क्या होगी TP rises at a decreasing rate, TP rises at a increasing rate, TP rises less than proportionately या फिर AP rises more than proportionately तो friends अगर हम अपने MP की बात करते हैं की marginal productivity हमारी भढ रहे है तो इसका मतलब है कि हमारी total productivity होगी तो हमारा जो option 2 है वो हमारा correct transfer है next है which of the following statement is correct यानि की monopolistic charges maximum possible price यानि की यह monopolistic operate करते है in elastic demand curve या फिर none of the above तो friends अगर हम यहां पर correct statement की बात करें तो यहां पर option 4 वो sorry first हमारा right होगा क्योंकि monopolistic के अंदर हमेशा prices होते हैं वो maximize होते हैं यहां पर क्योंकि जो company होती है वो monopoly अपनी create करती है तो product के price क्या करते है maximize कर देती है तो यहां पर हमेशा उसके price जो है maximize रहते हैं नेक्स्ट है the central processing unit of a computer consist of यानि की जो central processing unit है किसी computer की उसके अंदर क्या-क्या consist है यानि क्या-क्या होता है input output and processing second है control unit primary storage and secondary storage third है control unit mathematical logic unit and primary storage next option है हमारा none of the above तो friends central processing unit की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो right answer होगा वह हमारा third जो की very common है यहां पर हम बात करें CPU की तो CPU की अंदर हमारा CU होता है जिसको control unit बोलते हैं ALU होता है जिसको mathematical logical unit बोलते हैं और PS होता है primary storage if the sample size increases the sampling error यानि कि अगर हमारा sample size increase होता है तो हमारा sampling error किस तरह का होगा decrease होगा increase होगा remains constant रहेगा या फिर none of the above रहेगा तो friends यहां पर अगर हम बात करें sample size increase होने की तो हमारा sampling error है अगर हम sample size increase करके चलने ता sampling error increase होने के chances ही नहीं होते क्योंकि यहां पर हमारे इनफ हमारे पास variables हैं हमारे research करने के लिए remains constant भी हमारा option गलत है और ननौकदी गलत है तो हमारा option 1 tax act came into force on यानि income tax act कब लागू किया गया था 1st April 1961 1st April 1962 1st April 1956 1st April 1965 तो पताए friends क्या होगा इसका right answer इसका right answer है वो है option B 1st April 1962 next question है residential status is determined for यानि residential status जो होता है वो किसे determined किया जाता है previous year से assessment year से accounting year या financial year तो friends का right answer है वो है option A previous year से determined किया जाता है next है how many heads of income are there year to compute gross total income यानि कितने heads होते हैं जिसके नरम gross total income को calculate करते हैं 6, 5, 4 या 3 friends right answer is B जो कि है 5 आपको पता होंगे कौन-कौन से head है 1st होता है income from salary salary होता है income from house property थाउड होता है income from business and profession 4th होता है हमारा income from capital gains and हमारा last and 5th होता है वो होता income from other sources next है deduction of tax at source made for incomes which can be calculated in advance is called यानि ऐसी कौन से deduction है जो कि income जह हमें मिलती है तब वो advance महीं कैट ली जाती है deduct कर ली जाती है TDS, PAS, FAS या MES friends right answer is A TDS All the following curves are U-shaped except यानि कि friends ऐसे कौन से curve है जो कि U-shaped नहीं है यहां पे except लिखा हुआ है तो हमें ऐसा curve बताना जो कि U-shaped नहीं है तो friends का जो right answer है वो है option to AFC curve AFC curve friends हमारा U-shaped curve नहीं होता है क्योंकि इसमें जो यह ना तो horizontal line पे टच करता है ना ही vertical axis पे टच करता है इसलिए हमारा U-shaped curve नहीं होता है Next question पर move करते है Multi-stage stratified random sampling is यानि कि multi-stage stratified random sampling है वो कौन सी sampling है Options है probability sampling, selective sampling, non probability sampling या none of the above तो friends का जो right answer है वो है option A वो है probability sampling Next question है Which of the following are considered output units of a computer यानि कि computer के जो unit है उसमें कौन से जो input है वो output की तरह consider किया जाता है Floppy disk, data and CDs, printer, video display unit, या फिर microfilm तो friends इसमें जो printer है वो output की तरह यूज किया जाता है computer में Next question है Process of delegation of authority involves यानि कि जो friends Authority के जो process होती है delegation of authority की process उसमें क्या क्या चीजों को include किया जाता है Options है Transfer of authority Transfer of responsibility Transfer of authority and responsibility Transfer of key management function ठीक है friends तो इसका जो right answer है वो है option 3 वो कहा जाता है transfer of authority and responsibility यानि कि delegation of authority के अंदर Authority and responsibility का transfer दिखाया जाता है Next question है Sort analysis is used in which of the following managerial function यानि कि short analysis जो है वो किस managerial function में use की जाती है Options है हमारे organizing, decision making, motivating, directing and controlling Friends का जो right answer है वो है option 2 Short analysis हमेशे decision making में use की जाती है क्योंकि कभी हम business में किसी भी तरह का decision लेते हैं तो सबसे पहले हम यह find out करते हैं कि हमारी company की क्या strength है weakness क्या है, opportunity क्या है and threats क्या है अपने goal को decide कर सकते हैं इसी के according हम आँगे की planning कर सकते हैं कि अब हमें किस तरह से अपनी जो भी threats है उस तरह किस तरह से उनको remove करना है किस तरह से हमें opportunity को लेना है यह सारे चीज़ हम उसी की basis पर करते हैं Next question पर मूग करते हैं Which of the following is the function of distribution channel यानि कि इसमें से कौन सा distribution function का distribution channel का function है options है fixing prices communication of decision promotional activities या कि निकी वो फोर्थ है हमारा all of the above तो फ्रेंड्स का जो right answer है वो है option 3 जो कि है promotional activities क्योंकि friends distribution channel में हमेशा promotional activities की बात की जाती क्योंकि अगर हमें ज्यादा promotion कराना पड़ेगा तो हम ज्यादा लोकों को involve करेंगे distribution channel हम उसी तरह का लेंगे लेकिन हमें promotional activities हमारी इतनी नहीं है तो हमें distribution channel भी हम इस तरह का नहीं लेंगे या फिर जो long procedure है वो adopt नहीं करेंगे depend करता है कि हमारे किस तरह का product है किस तरह का area है next question है product line covers यानि कि जो product line है वो क्या cover करती है journal retailer, one price retailer, departmental store या फिर all of the above तो friends इसका जो right answer है वो है option 4 जो कि है all of the above next question है which one of the following is not a leverage ratio यानि कि इन में से कौन सा leverage ratio नहीं है options है total data ratio, data equity ratio, interest coverage ratio या फिर quick ratio तो friends का जो right answer है वो है option D quick ratio हमारा leverage ratio नहीं है next है payback period method is also called as यानि कि payback period method जो है उसको क्या कहा जाता है payout method, payoff method, payback method या फिर all of these तो friends का जो right answer है वो है option 3 payback method कहा जाता है उसे next question है human relation approach of management is associated यानि कि जो human relation approach जो है management के वो किसे associated है Abraham Maslow से, Elton Mayo से, Peter Drucker से या फिर फ्रेडरिक has a work से तो friends का जो right answer है वो है option 2 ये Elton Mayo से related है next question है attrition is related to attrition जो है वो किस से related है job description से, job evaluation से resignation या termination से या फिर promotion से तो friends हमेशा याद रखेएगा जो हमारी job attrition जो होती है वो हमारी resignation और termination से related होती है next question है the nationalized new bank of India was later merged with जो nationalized new bank of India हो लेटर यानि बाद में किसम में merge हो गई Central bank of India में, bank of बड़ोदा में, पंजाव national bank में या option 3 ये मर्ज हो गई थी पंजाव national bank में, next question है the first financial institution set up in India यानि कि इंडिया में first financial institution कौन से setup हुआ, it'd be ICICI, IRBI या फिर IFCI, friends का जो right answer है वो है option D जो कि है IFCI, next question है which section option is not of balance of payment यानि कि current account, capital account, official reserve account या फिर loss account तो friends का जो right answer है वो है option D जो कि है loss account, loss account हमारा balance of payment का option नहीं है या फिर section नहीं है, next है which conference had given birth to international monetary fund यानि कि international monetary fund में जो कौन सी conference है जिसने बर्थ दिया था international monetary fund को, options है औरोगे round conference, round table conference, britain boot conference या फिर shimla conference तो friends international monetary fund जिसको आई में भी बोलते हैं उसको जो जन्म दिया था, britain boot conference नहीं, जो कि हमारा थर्ड option है वो हमारा right option है, britain boot conference, next है which one of the following pair is not correctly matched यानि कि इसमें से कौन सा जो pair है वो correctly matched नहीं है, installation of machinery, installation cost account, relevant cost, decision making, valuation of share, purchase of a company, break-even analysis, margin of safety, to friends का जो right answer है option A, installation of a machine, installation cost account, यह जो option है, यह correct नहीं है, next question है, which of the following is not a form of organization, यानि कि इसमें से कौन साथ form of organization नहीं है, तो friends, line organization, staff organization, functional organization, या फिर committee organization, तो friends, इसमें से जो हमारा option है, committee organization, यह हमारा forms organization नहीं है, next question है, which of the following economic system occur first, यानि कि इसमें से कौन सा economic system first time occur हुआ था, less is fair system, socialism, communism, या फिर capitalism, तो friends का जो right answer है, वह option A, less is fair system, हमारा first time occur हुआ था system, next question पर move करते हैं, national income में भी determined through, यानि कि national income है, वो किसे determined की जाती है, income approach से, expenditure approach से, productivity approach से, या all of the above, तो friends, यह determined की जाती है, all of the above, आप income के through भी determined कर सकते हैं, expenditure से भी या फिर total productivity को देख कर भी, next question है, standard error of mean is defined index, यानि कि standard error of mean जो है, वो किस तरह से define किया जाता है, standard deviation of the sampling distribution of a mean, या फिर average of sampling distribution of mean, या फिर interquartile range of sampling distribution of mean, या फिर correlation coefficient between the sampling distribution mean and population mean, तो friends, इसका right answer है, वो है option one, standard deviation of the sampling distribution of mean, यानि कि जो भी mean निकल कर आएगा, उसकी sampling distribution का, उसका standard deviation निकलना हमारा standard error of mean का, उसका मतलब होता है, next आता है, which of the following is not involved in the characteristics of business ethics, यानि कि इसमें से कौन सी characteristics involved नहीं है, business ethics में, first आता है, business ethics is a dynamic philosophy, second आता है, business ethics is based on moral value, third आता है, business ethics influenced by social culture value, fourth हमारा business ethics is not inspired by social welfare, तो friends, का right answer है, वो है option D, इसमें लिखा गया है कि यो social ethics है, वो social welfare से inspired नहीं होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, friends, बहुत सारे ethics ऐसे होते हैं, जो कि हमारे social welfare से inspire होते हैं, next question है, management of sales force involves, यानि कि जो sales force है, उसका management में क्या के involved होता है, selection of salesman, remuneration to salesman, training of salesman, या फिर all of the above, तो friends का जो right answer है, वो है option D, all of the above, sales force के management में, आप selection भी करेंगे salesman का, salesman के remuneration की भी बात होगी और salesman की training की भी उसके अंदर बात की जाएगे, तो ये सारी चीज़ेंगी, sales force के management में include होती है, next question है, is a permanent inter-government body governing and regulating international trade in goods and services, यानि कि इसी कौन सी permanent inter-governmental body है, government की, जो की government करती है, regulate करती है, international trade को जब भी goods and services की बात की जाती है, तो उसको में regulate करती है, options है, get, exam bank, WTO या फिर आइम, तो friends का right answer है, WTO, help करती है, जो भी international trade होती है, goods and services के, उसमें वो regulate करती है, उसको covenant करने होती है, और जो भी किसी तरह की कोई rules and regulation की बात होती है, तो WTO करती है, next है, fiscal deficit in the union budget means, यानि की union budget में the fiscal deficit का क्या मतलब है, options है हमारे, the sum of budgetary deficit and income, net increase in internal and external borrowings, second option है, the difference between current expenditure and current revenue, third option है, the sum of monetized deficit and budgetary deficit, fourth option है, net increase in union government borrowing from the Reserve Bank of India, friends, इसका right answer है, वो है option two, friends, जब भी difference की बात की जाएगी current expenditure and current revenue में, तो वहाँ वो हमारा fiscal deficit होता है, यहाँ पर यह लुग क्या बात कर रहे है, budgetary deficit or net increase in internal and external borrowings, friends, यहाँ पर यह सिर्फ borrowings की बात करें है, जब कि यहाँ पर हम all current expenditure and current revenue सब की बात करते हैं, यहाँ पर भी यह monetized deficit और budgetary deficit की बात करें हैं, जो की wrong है, और यहाँ बात कर रहे है net increase in union government, नेट इंग्रीजिन यूनियन गवर्मेंट की बात कर रहे हैं जो कि फॉरेंग से ही रिलेटेड तो ये भी गलत है फिसकल डेफिसिट में हम करेंट एक्सपेंडिचर एंड कवरेंट रवेंडियू की बात करते हैं इसलिए मारा ऑप्शन टू जो है वो ट्राइट ऑप्शन ह है कि नेक्स्कोंट सिच्पोन है दो अबजेक्टिव इस टू टीव उचीब विर्एकुटी यानि चैना प्शेक्टिव जो की हहल पर नैंथ हमारा फ्शनी एकूटी यहनुत की नेक्स्कीडिफ जो। of foreign exchange was the introduction of याने की जो significant development है foreign exchange का उसका introduction क्या था वो किसका था foreign exchange regulation का था foreign exchange management act का था export import policy 2005-2006 का था या फिर Exim bank का था तो friend यह था हमारा foreign exchange regulation act का next question है the term industrial policy refers to यानि कि industrial policy वो क्या बताती है the rules and regulation relating to the establishment of industries industrial undertakings and their expansions या फिर remove the structural financial fiscal administration administrative infrastructure related in impediments to the efficient functioning of a market oriented company the culmination of liberalization program increase the efficiency of public sector undertakings तो friends अगर हम industrial policy के meaning की बात करें तो यहां पर इसका जो meaning है वो options to जो है हमारा पूर राइट है क्योंकि इसमें यह बात कर रहा है जो भी structural financial होते हैं उसको remove करता है fiscal administrative की बात करता है infrastructure की बात करता है और साथ ही साथ यह efficient functioning की बात करता है जो market oriented economy में बहुत ही जरूरी है तो जो भी industrial policy की जो सारी features भी हम बोल सकते हैं वो सारे हमारे इस पॉइंट में cover होते हैं तो हमारा जो second point है वो हमारा right answer next question है who are the customers of cost and management accounting यानि कि जो cost and management accounting है उसका कौन customer होगा managers creditors lenders या consumers तो friends का right answer है a जो की है manager manager इसका owner होगा sorry customer होगा next question which of the following is an efficiency ratio efficiency ratio इसमें से कौन सा है price earning ratio, debt equity ratio, asset test ratio या फिर average collection period तो friends का जो right answer है वो है option D जो की है average collection period next question है what do you mean by cash equivalent cash equivalent क्या होता है तो friends cash equivalent जो है उसका मतलब bank balance से है short term highly liquid securities से है investment से है या फिर investment in venture से है तो friends का जो right answer है वो है option two जो की short term highly liquid securities होती है जिसको हम easily convert कर सकते हैं cash में वो हमारे cash equivalent कहलाते हैं यानि कि एसी security या एसी assets जो की easily convertable हो शुझो short time में convert हो जाएं cash में हमारे cash equivalent कहलाते हैं यह mainly जो होती है more than one year की होती है sorry less than one year की होती है नेक्स कोशन है ता profit calculated by marginal costing and absorption costing are different because of यानि की जो प्रॉफिट जो है marginal costing के द्वारा जो calculate किया जाता है और absorption costing के दौरा अंदौन में क्या difference किसके दौरा होता है capital and reserve के दौरा opening stock के दौरा valuation of stock के दौरा या closing stock के दौरा तो friends वो होता है हमारा valuation of stock के दौरा difference आता है next which of the following is not the method of forecasting यानि की forecasting demand का इसमें से कौन सा method नहीं है options है collection opinion method total outlay method expert opinion method ये controlled opinion method तो friends का जराइट आंसर है वो है option 2 ये है total outlay method नेक्स्ट है when marginal utility is negative then total utility यानि कि marginal utility अगर negative है तो total utility क्या होगी increase होगी decrease होगी zero होगी ये negative होगी तो friends का जो राइट आंसर है वो है option हमारा वीडियो को लाइक कीचे अपने फ्रेंट्स के याद शेयर कीचे और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो या आप सेजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं तो प्रेंट्स नेक्स वीडियो में हमको मिलते हैं और वीची वीडियो के साथ पर तक के लिए बाइबाइब